हम लोग इस फैसले से नाखुश है भैया, जो हम लोग दुकान
रोजाना धमकी दे रहे थे कि तुम्हारे दो ठेले तोड़ दिए जाएंगे,
चोरी छिनैती करेंगे। अब क्या करेंगे भाई, हम लोग को कमाने खाने का।
कि पंद्रह हज़ार रुपये आपका सिक्योरिटी लिया जाएगा और छः हज़ार रुपये प्रत्येक महीने ठेले के लिए जाएंगे।
पीडब्ल्यूडी सोच रहा है कि हम अपना पूरा बना ले, बाकी जितना बचेगा वो फुलवारी लगाएगा वहाँ।
वहाँ से पाँच सौ लोगों का परिवार का पेट चलता था। अब हम लोग कहाँ जाएंगे? हम लोग को दूसरे जगह बसाएंगे, कब बसाएंगे, कहाँ बसाएंगे?
पीडब्ल्यूडी के अधिकारी जाकर के वहाँ एक एक ठेला खोमचा को तोड़ करके हटा दे रहे हैं।
पहले हम लोग को बसाया जाए फिर उजाड़ा जाए। यहाँ हम लोग की दुकानें।
दोस्तों नमस्कार, और आप देख रहे हैं News Bucket और आप लोगों के साथ कुलदीप। आज वाराणसी के नगर निगम पे हैं और यहाँ पे देखिए कि ठेला व्यवसायी आज नगर निगम का घेराव भी किए थे और आला अधिकारियों को आने जाने से भी रोका गया। लेकिन क्या पूरा मसला है, सीधे तौर पे जान लेते हैं ठेला व्यवसायी से। ये बताइए कि आप लोग, आप आज सैकड़ों की संख्या पे आप लोग आए थे, क्या कुछ मामला था, क्या कुछ बातें हैं?
मामला था कि हम लोगों को पहले तो वेंडिंग जोन पैंसठ बना के दिया गया था, जो कि निर्धारित जो है सबसे स्मार्ट वेंडिंग जोन जो बनाया गया था डी डब्ल्यू, उसको पी डब्ल्यू के अधिकारियों ने तोड़ दिया। और तोड़ने के बाद वहाँ से जो लग रही थी दुकानों, उनको हटाने का कार्य कर रहे थे। रोज़ाना धमकी दे रहे थे कि तुम्हारे दो ठेले तोड़ दिए जाएंगे और हटा दिए जाएंगे। उसके बाद दूसरा मामला था जो कि अधिकारी के निर्देश न होते हुए कुछ दलाल टाइप में वहाँ भ्रम फैलाए हुए थे कि पंद्रह हज़ार रुपये आपका सिक्योरिटी लिया जाएगा और छः हज़ार रुपये प्रत्येक महीने ठेले के लिए जाएंगे। जिनको जितना जल्दी ऑफर दिया जा रहा था कि जल्दी आओ जल्दी पाओ, तो इसके संदर्भ में हम लोग को जानकारी हुई कि भाई ऐसा किया जा रहा है या फिर गलत या सही था। और कुछ जगह पे जो कि दुकान वगैरह हटाया गया था, तो उसी के लेकर के हम लोगों ने पिछले पंद्रह तारीख को धरना प्रदर्शन दिया गया था, जिसमें हम लोगों से एक सप्ताह का समय मांगा गया था कि एक सप्ताह का जो है कि काशी में प्रोग्राम है प्रधानमंत्री जी का, आप एक सप्ताह बाद हम लोग आपसे बात करेंगे। पंद्रह दिन बीस दिन बीत जाने के बाद भी कोई बातचीत न होने के बाद हम लोग मजबूरन दोबारा हम लोग को धरना प्रदर्शन दे, देना पड़ा। तो आज जो है कि हम लोगों को कम सैकड़ों की संख्या में हम लोग जब उपस्थित हुए, धरना प्रदर्शन दिए, नगर आयुक्त साहब मौजूद थे, उन्होंने अपने ज्ञान में संज्ञान में लिया कि क्या क्या आपकी मांगे हैं, क्या तकलीफ़ें हैं। तो उस तकलीफ़ों तो विचार करते हुए उन्होंने का नाम डी डब्ल्यू जो तोड़े गए हैं जोन को, वहाँ निर्देश दिया कि चलिए ठीक है, आप अपने हिसाब से हमको जगह दिखाइए, हम वहाँ पे कुछ काम करेंगे।
पटरी ठेला व्यवसायी समिति डी एल डब्ल्यू से हैं। हम लोग को वहाँ से पहले तो दुकान नपा हुआ था, जगह तो तीन तीन फीट नपा हुआ था, तीन फीट से छः फीट हुआ, छः फीट से दस फीट हो गया। हम लोग को वहाँ से हटाया जा रहा है। ये हम लोग छाछठ वेंडिंग जोन में छाछठ दुकानदार हैं। हम लोग कहाँ जाएंगे? हम लोग को तो आज जीविका अब चला गया।
और वहाँ से 500 लोगों का परिवार का पेट चलता था। अब हम लोग कहाँ जाएंगे, हम लोग को दूसरे जगह बसाएंगे, कब बसाएंगे, कहाँ बसाएंगे, इसके लिए हम लोग बहुत चिंतित हैं, बहुत परेशान हैं।
आश्वासन क्या मिल रहा है?
आश्वासन अभी तक तो हमें ये मिला कि आप लोग जगह चिन्हित करके बताएं तो हम आपको बसाएंगे, लेकिन हम जगह कहाँ चिन्हित करने जाएंगे, हमें कहाँ मालूम है कि नगर निगम का ज़मीन कहाँ है, जिसमें हमने सौ निधि वाला लोन भी लिया है, बीस हज़ार पचास हज़ार ऐसे करके हम लोग प्रधानमंत्री जी का लोन लिया, तो कैसे हम लोग भरेंगे।
सबसे बड़ा सवाल है कि लोन का भरने का है। और भी लोग हैं, क्या मामला है जो आप लोग यहाँ पे आज धरना देने?
हमारा नाम नूर मोहम्मद है।
हाँ।
हम बी एल डब्ल्यू से हैं।
हाँ।
वहाँ प्रधानमंत्री जी हमेशा आते जाते हैं और वहाँ आते जाते हैं तो वहाँ पर हम लोग को प्रशासनिक अधिकारी नगर निगम के लोग जाते हैं, एक बार कहते हैं कि आप लोग उनका सुविधा दीजिए, आने जाने में बाधा मत पड़िए, तो हम लोग दुकानें अपना हटा लेते हैं। लेकिन पीडब्ल्यूडी के प्रशासनिक अधिकारी जा कर के वहाँ के एक एक वेल्डर को हटा दिया। यही नगर निगम, यही डूडा और यही प्रशासन वाले सभी लोग प्रमाण पत्र दिए हैं, प्रमाण पत्र का दस्तखत करके दिए हैं और उस पर दिखाने पर भी कोई सुनवाई नहीं है। पीडब्ल्यूडी के अधिकारी जाकर के वहाँ एक एक ठेला खोमचा को तोड़ करके हटा दे रहे हैं। हम लोग बहुत परेशान हैं। एक एक सब्जी वाले दस दस हज़ार रुपया सब और दुकानदार हैं बीस बीस हज़ार पचास पचास हज़ार रुपया ले करके सब स्वनिधि योजना का
और भी लोग हैं, उनसे बात कर लेते हैं। क्या कुछ मांगे हैं आप? यहाँ पे लोग आए हैं, बहुत देर से बैठे हुए हैं।
हम लोग इस फैसले से ना खुश है भैया, जो हम लोग दुकान
हाँ।
हम लोग दुकान के चक्कर में यहाँ आए थे, डीएलडब्ल्यू गेट पे हम लोगों का दुकान लगता है। फिलहाल में हम लोगों को वहाँ से हटा दिया जा रहा है और हम लोग कहाँ जाएंगे? कह रहे हैं कि नगर निगम का ज़मीन खोज के हम लोग कहाँ खोजे, कहाँ देखा जाए। रोज़ उसी से जीविका चलती थी हम लोगों की, अब हटा दिया जा रहा है।
वही के बोल रहे हैं कि वेंडिंग जोन नगर निगम की ज़मीन नहीं है, पीडब्ल्यूडी की ज़मीन है। हम लोग को नगर निगम के द्वारा आवंटित किया गया, जगह दिया गया। वर्तमान में आप वहाँ जाके विजिट करेंगे तो आपको नगर निगम वेंडिंग जोन का बोर्ड भी दिखेगा। आज कह रहे हैं कि ज़मीन हमारी नहीं है। सब हमारे छाछठ वेंडरों ने लोन लिया, सबके पीछे परिवार है सर। हमारे परिवार
ये, ये अधिकारियों की मंशा क्या है?
अधिकारियों का मानसा ये है कि पीडब्ल्यूडी और नगर निगम दोनों मिल के वहाँ पे अपना जितना दुकान जग, जगह थे, पीडब्ल्यूडी सोच रहा है कि हम अपना पूरा बना ले, बाकी जितना बचेगा वो फुलवारी लगाएगा वहाँ पे, क्योंकि मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है, इसीलिए वो सोच रहा है कि वहाँ पे वीआईपी आगमन हमेशा जाना आना है। वहाँ के बिल्डरों को हटा के वहाँ पूरा अगल बगल जितना नगर निगम की ज़मीन बचे फुलवारी लगा दे। इसीलिए नगर निगम ने बोला है साफ साफ कि हमारी वहाँ ज़मीन नहीं है, पीडब्ल्यूडी की है।
अभी राठौर जी थे।
हाँ बताइए क्या कुछ कर रहे थे?
जैसे कि हमारे जो पटरी एक्ट 2014 से उसमें धारा तीन बाई तीन में साफ लिखा हुआ है कि पहले हम लोग को बसाया जाए फिर उजाड़ा जाए।
हाँ
यहाँ हम लोग की दुकानें दो तीन दिन पहले से उजड़ गई हैं, अभी हम लोग को कोई जगह नहीं मालूम है कि कहाँ लगाना है कहाँ नहीं लगाना है। छाछठ के छाछठ परिवार बेरोजगार हो गए हैं। अब कौन कैसे लोन भरेगा, कौन कैसे क्या करेगा। वो हमारे चाचा जी हैं, देखिए बच्चों दो दो पढ़ रहे हैं, हम हमारे पिताजी पैर से ख़राब है, हमारे हमारा चाय का वेंडर लंगड़ है सर, कहाँ जाएगा वेंडर।
ठीक है। ये बताइए तो आप तो आप लोगों की दुकानें टूट गई हैं, अगली रणनीति क्या होगी?
अब क्या बताया, जैसे लोग कहेंगे वैसा हम लोग करेंगे।
हम्म।
और तकलीफ इस बात का तो वहाँ दुकान हटने के बाद घर का खर्च नहीं चल पाएगा।
अच्छा एक चीज़ बताइए कि आप लोगों का दुकान भी टूट गया है, सब चीज़ हो गया और सामने चुनाव भी है, क्या आप करेंगे?
क्या करेंगे अब, क्या हमको तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है क्या करें।
हाँ कुछ तो समझ में आ रहा होगा क्योंकि
बस एक ही समझ में आ रहा है कि अब जो यहाँ से हम लोग को कमाने खाने का रास्ता था वो ख़त्म हो गया है।
हाँ क्या करेंगे?
चोरी छिनैती करेंगे। अब क्या करेंगे भाई, हम लोग को कमाने खाने का रोजी रोजगार पेट चला गया तो क्या किया जाएगा बताइए। कटोरा लेके भीख मांगा जाएगा नहीं, बच्चों को रोड पे बिठाया जाएगा, क्या किया जाएगा? हम लोग का पेट कैसे चलेगा आगे?
हम्म,
प्रधानमंत्री जी का लोन हम लोग लिए भरेंगे नहीं तो बिल खराब होगा, कैसे हम लोग का कार्य,
हम्म। तो आए दिन प्रधानमंत्री का भी और मुख्यमंत्री का साल भर में पाँच छः बार उनका दौरा हो जाता है, तो आप लोग वहाँ तक क्यों नहीं बात पहुँचा पा रहे हैं?
कैसे हम लोग किससे माध्यम से बात पहुँचाएँ?
यहाँ पे तमाम तरह के, के संपर्क अधिकारी हैं, यहाँ पे से आप बात कर सकते हैं।
आज तो आए थे लेकिन अधिकारी महोदय हमारी बातें सुनने के लिए तैयार ही नहीं है।
हाँ।
पहले तो बोले कि हमारा ज़मीन है, वहाँ पीडब्ल्यूडी का ज़मीन आज निकल गया। पहले बोले नगर निगम का ज़मीन है, वहाँ बोर्ड लग गया। डूडा का ज़मीन है, वहाँ बोर्ड लग गया। हम लोग से सब अपना काम कराते थे। आज ये हो गया कि वहाँ पीडब्ल्यूडी की ज़मीन है, पीडब्ल्यू कुछ सुनवाई करने के लिए तैयार नहीं है। जो कि वहाँ सड़क बनने के बाद भी, नाला बनने के बाद भी रोड बच रहा है, ज़मीन बच रहा है हम लोगों को ठेला लगाने के लिए, लेकिन फिर भी हम लोग को वहाँ से हटाया जा रहा है।
हम्म, हम्म। तो अगली रणनीति आप लोगों की अब क्या हो पाएगी?
अब देखेंगे हम लोग अगली रणनीति के बारे में सोचेंगे, फिर हम आपको बताएंगे।
हम्म। तो देखिए ये ठेला व्यवसायी हैं और सीधे तौर पे इनका आरोप है कि इनकी दुकानों को तोड़ दिया गया और वहाँ पे ये कहा गया कि आप लोग ये नगर निगम की ज़मीन नहीं है, अब ये रोडवेज़ की ज़मीन है। ये भी इन लोगों से कहा जा रहा है कि आप रोड ज़मीन खोज कर दीजिए, तो ये गरीब आदमी क्या करेंगे? सबसे बड़ा सवाल यही है कि ये लोग ज़मीन खोजें या अपना परिवार चलाएं। और ये जो अधिकारी बैठे हैं और आए दिन मुख्यमंत्री का दौरा भी होता है, तो इस तरीके से ये जो जमात है, लंबा जमात है और इन लोग को बहुत सारे लोग सपोर्ट करते हैं, उनके बावजूद भी इनकी बातें सुनी नहीं जा रही है। तो आने वाले समय में क्या इन लोगों के साथ सरकार और यहाँ की प्रशासन या नगर निगम करेगी, देखना दिलचस्प होगा। लगातार हमारे साथ बने रहिए News Bucket के साथ, हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।